जय जोहार संगवारी हो। तो आज हम रेडी टू फूड के लड्डू बनाएंगे और इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होता है। तो यहाँ पर एक पैकेट में रेडी टू फूड ले ली हूँ और उसमें से एक कटोरी का ही मैं बना रही हूँ। तो एक बड़ी कटोरी में मैं एक कटोरी ले ली हूँ। आप चाहे तो छान करके भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं बिना छाने कर रही हूँ। और एक कटोरी या देसी घी, ड्राई फ्रूट में मैं बादाम और नारियल का बुरादा, चीनी और इलायची ली हूँ। तो चीनी को और इलायची को एक साथ पीस लेंगे। तो यहाँ चार से पाँच इलायची को भी मैं साथ में पीस ले रही हूँ चीनी के। चलिए ये पीस गई है। तो यहाँ पर मैं घी डाल रही हूँ। तो अभी घी थोड़ा ही डाल रही हूँ क्योंकि बादाम को ही मैं भून रही हूँ। ड्राई फ्रूट में आप जो मर्जी आप डाल सकते हो। तो बस ये फ्राई हो चुकी है। तो चलिए इसमें और घी डाल देती हूँ मैं। तो ये शुद्ध देसी घी है, आप चाहे तो डालडा से भी बना सकते हो, पर देसी घी से बनाने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे हम भून लेंगे और इसको ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि ये पहले से ही भुने भुनाए रहती है इसीलिए। और यहाँ पर मैं नारियल का बुरादा भी डाल दी हूँ, तो इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे साथ में। चलिए ये भून गई है। अब थोड़ा सा घी और डाल रही हूँ जो बचा ली थी मैंने। तो एक कटोरी के लगभग इसमें मैंने घी यूज़ किया है। और जितना ज़्यादा घी यूज़ करेंगे आप उतने ही लंबे समय तक इसको स्टोर करके रख सकते हैं। चलिए अब रेडी टू फूड अच्छे से भून गई है और इसमें मैं आ, मतलब बादाम को भी क्रश करके डाल दी हूँ और यहाँ पर चीनी को भी डाल दी, पीसी हुई चीनी है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम, एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए और अभी गैस बंद कर चुकी हूँ मैं। और चलिए फटाफट से हम इसमें से लड्डू बांध लेंगे। और आपका यदि लड्डू नहीं बंध बंधेगा तो आप इसमें गर्म पानी का छींटा दे सकते हो या गर्म दूध का छींटा भी दे सकते हो। तो इस तरीके से लड्डू बन जाती है। बहुत आसान है इसे बनाना। और रेडी टू फूड की और रेसिपी चाहिए तो आप लोग कमेंट करना और लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.